दंगर मुवी का डायलोग तो सबको याद ही होगा मारी छोरी छोरों से कम है क्या ऐसी एक छोरी ने जिले के साथ देश का नाम भी रोशन किया है बिहार शरीफ के दीपनगर स्टेडियम में 20-21 नवंबर को आयोजित नालंदा जिला एथलेटिक्स चेंपेंशिप में हैस्टेग नालंदा की बेटी शंशी फिर्दोस ने बालिका वर्ष अंडर 18 शोर्ट पुट में कास्य डिस्क थ्रो में सुण पदक और रिली में कास्य पदक अपने नाम किया है बता दे की 15 से 17 नवंबर को आयोजित मुझफरपुर में 87 वी बिहार राज्य जूनियर एवं सीनियर एथलेटिक्स चेंपेंशिप में नालंदा की होनहार बेटी शंशी फिर्दोस ने नालंदा का पर्चम लहराया है एथलेटिक्स के साथ साथ ये ताय कवंडो की भी धाकड खिलाड़ी है न्यूज एंकर और एक बहुत अच्छी सामाजी कारे करता भी है जो लोगों की मदद के लिए सदेवतत पर रहती है सबसे चोकाने वाली बात तो यह है कि इनकी उम्र अभी 16 वर्ष है और यह बिहाज शरीफ के खंदक परिस्थित संत जोसेफ एकेडमी की कक्षा बारवी की छात्रा है और इतने कम उम्र में उन्होंने कई सारी उपलब्द्या हासिल की है और इनकी सफलता के लिए कई सारे गणमान्य लोगों ने इनको सम्मानित भी किया है ये अपनी काम्याबी का सारा श्रे अपने माबाप को देती है और समाज को एक संदेश देना चाहती है कि वक्त रहते अपने अंदर छुपे हुनर को पहचानिए और सही वक्ताने पर उसे उजागर कीजिए बिहार शरीफ के दीपनगर स्टेडियम में दो दिवस्ये नालंदा जिला एथलेटिक्स चैंपनेशिप हो रहा था 20 और 21 नोवेंबर को जिसमें मैंने गल्स अंडर 18 में डिस्क थ्रो में मेरा गोल्ड मेडल था और शॉर्ट पुट में मेरा ब्रोंड मेडल था और हाल में ही कुछ दिए पहले 15 से 17 नोवेंबर को मुझफपरपूर में स्टेट अथलेटिक्स चैंपनेशिप हुआ था जिसमें मैंने पार्ट स्टेट किया था इसके साथ साथ मैं ताइकोंडो की भी प्लेयर हूँ और अभी मेरा स्टेट के लिए भी सेलेक्शन हुआ है आप लोग दुआ कीजे कि स्टेट में भी मैं मेडल लेकर आओं मेरा नाम शंशी फिर्दॉस है धन्यवाद